महाराष्ट्र में खेला हो गया और महाराष्ट्र में स्पष्ट सबसे वरिष्ठ लीडर, सबसे पुराने लीडर राजनीति में शरद पवार जैसे दूरदर्शी व्यक्ति ने कह दिया कि जो बड़ी पार्टी होगी उसका ही CM होगा और वो ही नेता होगा। स्पष्ट उन्होंने कह दिया। सबसे बड़ी जो पार्टी है वहाँ पे BJP है। लगातार BJP कई सालों से सबसे अधिक बड़ी पार्टी बन के आ रही है, लगातार, अभी से नहीं कई उस पे स्पष्ट उन्होंने इशारा कर दिया है। शरद पवार ने यह भी कह दिया, चूंकि शरद पवार का हमेशा ये रहा है कि चुनाव से पहले वो सच बात कह देते हैं। उन्होंने खास तौर से maha vikas aghadi को भी आगाह कर दिया है कि आप लोग गलतफहमी में ना रहें। ये बट नेचुरल है कि जो भी पार्टी सबसे बड़ी होगी, जिसके सबसे ज़्यादा विधायक होंगे, उसको ही राज्यपाल बुलाएंगे, यही होता है। उन्होंने इशारा दे दिया और ये भी बता दिया कि सबसे बड़ी पार्टी जो है, ऐसा नहीं है कि जो Congress या उद्धव जो सपने देख रहे हैं, सपने मत देखें। और उन्होंने एक प्रकार से इन लोगों को पहले से आगाह कर दी। दूरदर्शी शरद पवार ने बड़ी पार्टी का CM हो कहकर Congress और उद्धव को चेताया, भाजपा को क्लीन चिट दी। आपको बता दें, राजनीति में शरद पवार का आज से नहीं, शुरू से अपना एक मुकाम रहा। शरद पवार ने ये भी कहा कि 2024 के लोकसभा में जो महाराष्ट्र में BJP गुट पिछड़ गया था और MVA जो आगे आ गया था, उसकी मुख्य वजह ये थी कि जनता को ये था कि संविधान बदल देंगे BJP वाले। ये एक वजह थी जिसकी वजह से आम जनता जो थी वो भ्रमित हुई और आम जनता कहता है संविधान कहीं ना बदल लें, इस कारण उन्होंने वोट दिया। दूसरी आपको बताना, उनका इशारा ये भी था कि उस समय का जो मौजूदा खास तौर से खटाखट स्कीम, जो बाद में जो रिजल्ट आया 2024 के उस पर, तो ये पता चला कि खटाखट जो रुपए वाली स्कीम थी उससे भी मतदाता भ्रमित हो गया। अब आपको बताना है 2024 में चुनाव के बाद चूंकि खटाखट उससे उनको पैसे नहीं मिले, पता चला वो बहुत बड़ा फ्रॉड था, लोगों से फॉर्म बढ़ाए गए थे Congress द्वारा। दूसरी शरद पवार ने खुद कह दिया कि लोगों को ये था संविधान बदल जाएगा। अब आम जनता जान गई है, सिर्फ ये धोखा दिया गया है, ये इस तरह की बात कह के BJP ने स्पष्ट कह दिया है कि किसी की हिम्मत नहीं है संविधान बदलने की। Modi जी ने भी कहा, Amit Shah ने भी कहा। दूसरी बात है, कतई संविधान के विरोधी नहीं है। आम जनता ये भी जान गई, अंबेडकर जी के प्रति जितना सम्मान उनकी योजनाएं भाजपा ने चलाई हैं, उतनी Congress ने चलाई।
आम आदमी ये भी जान गया कि Congress की वजह से आरक्षण नहीं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की वजह से मिला था। तो जनता चूंकि जान गई है तो ये बात शरद पवार ने कहा, संविधान परिवर्तन के उससे BJP कर देगी, लोगों ने मतदान आगे, मगर अब ऐसी बात नहीं, ये बात शरद पवार ने कही। दूसरी शरद पवार ने ये भी कहा, आपको सबसे बड़ी बात बतला रहे हैं, जो इशारा उन्होंने दिया, ये भी कहा चूंकि नेता तय नहीं है MVA का, uddhav thackeray अपने आप को समझते हैं नेता, मुख्यमंत्री बना दिया जाए, बहुत ज़्यादा ख्वाब देखते रहे, अभी से नहीं, शुरू से, बचपन से लेके अभी तक। अब ये बन भी गए थे तो वहाँ की पब्लिक का कहना है कि धोखे से बन गए थे। तीसरा उनका ये भी इशारा था, चूंकि ये BJP के साथ लड़े थे और BJP से बगावत करके बने, अब आम जनता का ये भी कहना है कि आप जिनके साथ आए थे उन्हीं के साथ आइए, तुम वोट देंगे। ये उद्धव के साथ। उद्धव जो थे बाल ठाकरे जी के चूँकि पुत्र थे, उनके सिद्धांतों पे चलते थे और BJP के साथ आए थे, तो लोगों ने इनको सीटें दी थी, परंतु ये पलायन कर गए। आज की डेट में स्थिति यह है कि इनसे, उद्धव से आम पब्लिक का यही कहना, सिंबल दिखाइए, सिंबल इनके पास है नहीं, पार्टी का जो चिन्ह है वो नहीं, पार्टी का वो नहीं, पद नहीं, और पार्टी जो है वो Shiv sena जो है वो मान्यता हो गई है शिंदे को। ये एक समस्या। तीसरी बात है, जो उनके सिद्धांत थे हिंदूवादी और राष्ट्रीयता के, वो सिद्धांत इनके साथ नहीं। अब ये वक्फ की ज़मीन के हिफाजत के लिए और ख़ास तौर से मुस्लिम वोटों की हिफाजत के लिए, अब मुस्लिम वोट भी इनसे कट गया, तो ये भी शरद पवार का एक इशारा है कि ऐसे उसमें नए नेता बन सकते हैं। Congress ने स्पष्ट कह दिया था कि uddhav thackeray के CM बनने के कोई हम घोषणा ही नहीं कर सकते, कोई बात सवाल ही नहीं उठता, मगर इसके बाद भी नहीं संभव। तीसरी आ रही है Rahul Gandhi, वो यहाँ एक सबसे बड़ी बात आ गई कि Congress भी वहाँ पे ये पोजीशन नहीं कि लगातार Congress इतनी वहाँ पिछड़ रही है, सभी विधानसभा में BJP जो है सवा सौ से ऊपर आ रही है। तो समस्या जिसके पास सवा सौ होंगे, अगर उसको कुछ वोट और मिल गए तो उसका उनका CM होगा, उनकी सरकार होगी। तो शरद पवार ने इस बात को बहुत अच्छे ढंग से कहा है। शरद पवार ने ये भी कहा है मेन बात कि जो लाडली बहन योजना है उसने भी maha vikas aghadi को पीछे कर दिया। जो maha vikas aghadi के जो स्पीड थी लोकसभा में वो पीछे हो गई, जो कि लोगों को अग्रिम पैसा मिला। साथ में उन्होंने जो अग्रिम महिलाएं भी, मैं जहाँ जहाँ गया तो महिलाओं ने कहा कि हाँ मुझे पैसा मिला। अब समस्या ये है कि जब उनको पैसा मिला तो इस बात को स्वीकार करती हैं और महिलाएं आशान्वित हैं कि उनको आगे भी मिलेगा। आम जनता ये जान रही है, महिलाएं, कि हमको उन्होंने बोनस दिया दीपावली में, साथ में पिछला भी दिया, घोषणा से पिछला भी दिया, इसलिए सरकार पे हम भरोसा ज़्यादा करेंगे क्योंकि इन्होंने हमें पिछला भी दिया, दीपावली में बोनस दिया और हमको प्रति महीने देंगे, तो हमारी मजबूरी है इस सरकार को वोट देने का।
और ख़ास तौर से महायुति को और भाजपा समर्थित devendra fadnavis की सरकार को, भाजपा Modi की सरकार को वोट देना उन्होंने मजबूरी हो गई। ये बात शरद पवार ने खुद स्वीकारा। अब आप अंदाज लगा सकते हैं, शरद पवार के बारे में मैं बतला दूं, शरद पवार ने सोनिया जी से कह दिया था कि PM के लिए विरोध किया था और पार्टी टूट गई थी। सोनिया जी आज तक PM नहीं बन पाई। इसके बाद जब Sonia Gandhi जिस समय अटल बिहारी वाजपेयी बहुमत से एक, एक वोट से हार गए थे, तब भी शरद पवार ने विरोध किया था, मत जाएं, नहीं बन पाएंगे। उस समय क्या हुआ, सपा ने विरोध कर दिया था और कम्युनिस्टों ने विरोध कर दिया। इसके बाद सोनिया जी ने फिर प्रयास किया, फिर नहीं बन पाए। तिबारा बाकायदे राष्ट्रपति के पास गई थी, तब वहाँ पे जो ड्रामा हुआ, शरद पवार ने उस समय भी कह दिया था, देखते जाइए क्या होता है। तो ये हुआ था कि शपथ ग्रहण में आप सोनिया जी के उसमें जाएंगे, तब शरद पवार ने इशारा दिया था कि ऐसा कुछ भी नहीं होना है। इसीलिए शरद पवार दिल्ली नहीं आए थे, जानते थे सोनिया जी शपथ को उनका हो ही नहीं सकता। ये दूरदर्शिता है शरद पवार की, ये शरद पवार ने इशारा दे दिया। तो आप समझ लीजिए कि ऐसा व्यक्ति जो सबसे योग्य व्यक्ति है। तीसरी बात जो मेन आ रही है वो ये आ रही है कि शरद पवार ने एक इशारा ये भी दे दिया कि मैं भी बूढ़ा हो गया। वो उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा, अब मैं राजनीति से संन्यास भी ले रहा हूँ। शरद पवार ने कहा कि लोग बदलाव चाहते, नया लाते, नया चाहते हैं। यही एक वजह है, शरद पवार ने खुद स्वीकार कर रहे हैं कि यही वजह है कि शरद पवार ने जिस पार्टी को बनाया उसी संगठन के लोग अजीत पवार को मानने लगे, क्योंकि आदमी उसी में बदलाव चाहता है, उसी में नया रिफॉर्म चाहता, वो चाहता ताश के पत्ते के तरीके फेंक दिया जाए और नया बदलाव आए उसी पार्टी का मतदाता उसी पार्टी का। ये भी इन्होंने इशारा कि एनसीपी का जो मतदाता है वो एनसीपी में है, ये भी। मगर शरद पवार चूंकि ओल्ड हो गए, नया सिक्का पुराने सिक्के को चलन से बाहर कर देता है, तो उन्होंने कहा लोग बदलाव चाहते हैं। यही वजह है कि विधायक और काफ़ी लोग अजीत पवार के साथ चले गए, मगर घर वही है, मतदाता वही है। अंतर यह है कि जिनको ले करके चले थे उन्हीं के साथ है। ये चीज़ इन्होंने स्वीकार की। यही बात है Shiv sena के साथ कि Shiv sena में बाल ठाकरे के जो सिद्धांत हैं वो है, मगर बदलाव क्या हुआ, बदलाव वो मतदाता शिंदे के पास चला गया। तीसरी आपको जो सबसे मेन बात बतलाना है, ये शरद पवार ने जो इशारा किया है वो बहुत स्पष्ट है कि लोग क्या चाह रहे हैं। जैसे Shiv sena है तो Shiv sena का जो मतदाता था उनके सिद्धांत है। Shiv sena एक पार्टी थी, और Shiv sena पार्टी का अपना मतदाता था, प्रतिबद्ध था। अब बदलाव की वजह से क्या हुआ, वो शिंदे की Shiv sena के साथ। अब सवाल है कि सिंबल उनके साथ, झंडा उनके साथ, पार्टी उनके साथ, कैडर उनके साथ, तो Shiv sena का जो वोट है वो चला गया शिंदे की Shiv sena के साथ, क्योंकि ओरिजिनल Shiv sena अब शिंदे की हो गई। ये भी शरद पवार ने इशारा किया। दूसरा उन्होंने इशारा किया कि वहाँ पे चार जो मतदाता हैं, खास तौर से बाल ठाकरे को मानने वाले, Modi को मानने वाले, भागवत को मानने वाले, सावरकर को मानने वाले, सावरकर की वजह से मराठी Congress से एलर्जी कर रहा है इस समय, ये एक समस्या आ रही। दूसरा कि Congress भी सावरकर को नहीं मान सकती। अब Shiv sena का वोट जो है वो ना Congress को ट्रांसफर होगा ना शरद पवार को होगा, Shiv sena का वोट Shiv sena में ही रहेगा। बस अंतर ये हो गया कि जो ये कह रहे हैं बदलाव, वो Congress का जो मतदाता खड़ा हुआ है MVA से, उसको ना करके वो Shiv sena या BJP को वोट चला जा रहा। devendra fadnavis के साथ इस समय पोजीशन ये है कि उनको इन चारों का आशीर्वाद है, बाल ठाकरे के सिद्धांतों पे Modi का खुला और भागवत जी का आशीर्वाद है और सावरकर जी का, इन चारों के बीच में ये है devendra fadnavis, ये भी एक फायदा मिला है। चौथी जो सबसे बड़ी जो मेन बात आ रही है, प्रियंका और सोनिया का प्रचार ना कर पाना, उसकी वजह है वायनाड में प्रियंका का चुनाव जो खुद वहां फंस गया, वहां पे चूंकि वहां पे जो कम्युनिस्ट पार्टी की लीडर लड़ रही है उसका बहुत मजबूत जनाधार है, कम्युनिस्टों का वहां गढ़ है, तो प्रियंका और सोनिया के ना आ पाने के कारण। तीसरा, लोग खड़गे जी पे बदलाव चाहते हैं, नाना पटोले पे, तो यही सब बातें हैं। ये शरद पवार ने इशारा कर दिया है। शरद पवार ने ये भी कहा है कि वोट जिहाद जो नारा लगा है वहाँ, वोट जिहाद की चर्चा, उससे MVA का बहुत नुकसान होने जा रहा है। ये भी वोट जिहाद की वजह से क्या हुआ कि BJP ने जो वोट जिहाद, उन्होंने कहा BJP ने वोट जिहाद शब्द बड़ा वैसा बोला है, चूंकि MVA को बहुत नुकसान हो रहा और महायुति को फायदा हो रहा, उससे क्या हुआ, वोट जिहाद की वजह से वोट जिहाद के खिलाफ जो वोट है वो सब Shiv sena, उद्धव का और शरद पवार का, Congress का, वो सब भाजपा खेमे में चला गया, जिससे BJP खेमा मजबूत हो गया। ये उन्होंने इशारा कर दिया। उन्होंने ये भी इशारा कर दिया कि ख़ास तौर से इस समय जो पोजीशन है कि Shiv sena का जो वोट है वो Congress उनको ट्रांसफ़र नहीं हो रहा, वो BJP गठबंधन को ही जा रहा। यही पोजीशन शरद पवार का वोट जो है वो Shiv sena से, और Congress का वोट कतई भी उद्धव के उस पर नहीं जा रहा है।
इस तरह तीनों महाविकास गठबंधन का वोट शेयर ना होने की वजह से और लीडर ना होने के BJP को एक इसीलिए शरद पवार ने इशारा कर दिया, जो सबसे ज़्यादा जिसके होंगे ये वहाँ का बच्चा बच्चा जानता, हर पार्टी मानती BJP के जो हैं सबसे ज़्यादा एमएलए होंगे तो सरकार भी उन्हीं की बनेगी। ये निश्चित हो गया कि भाजपा को उन्होंने स्पष्ट बता दिया कि वॉकओवर दे दिया। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।